Hello friends, welcome to Tubeaffairs. तो computer awareness का ये आठवां वीडियो है, video number eight for RRB PO clerk mains के लिए और Rbi assistant के लिए दूसरे भी एग्जाम्स में काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। ये सारे सेलेक्टिव कंप्यूटर क्वेश्चंस अच्छे लेवल का लिए गए हैं, कुछ प्रीवियस ईयर्स के भी हैं। तो वीडियो पे चैनल पे फर्स्ट टाइम आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिएगा और पीडीएफ आपको टेलीग्राम में दे दिया जाएगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, dash is the basic communication language और प्रोटोकॉल ऑफ द इंटरनेट। तो कौन सा कम्युनिकेशन लैंग्वेज प्रोटोकॉल है इंटरनेट का बेसिक? सही जवाब होगा ऑप्शन वन, टीसीपी और आईपी। टीसीपी क्या है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और आईपी क्या है? Internet protocol. So these are bundles, suite of common protocol, ठीक है। So these TCP and IP are a suite of common protocol use to interconnect different network devices on the internet, ठीक है। सारे नेटवर्क डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए इंटरनेट पे इन प्रोटोकॉल का इस्तेमाल होता है। तो बेसिक कॉमन कम्युनिकेशन लैंग्वेज और इंटरनेट का प्रोटोकॉल है टीसीपी और आईपी, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और internet protocol. POP, POP with regard to internet, POP denotes, POP का मतलब क्या होता है? इसका सही जवाब होगा option B, post office protocol, ठीक है। तो पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल क्या है? एन ईमेल एप्लीकेशन प्रोटोकॉल। ये जो है एक ईमेल एप्लीकेशन प्रोटोकॉल है, use to retrieve email from email server. तो रिट्रीव रिसीव करने के लिए ईमेल डिफरेंट ईमेल सर्वर से फॉर क्लाइंट एप्लीकेशन। तो क्लाइंट एप्लीकेशन के लिए डिफरेंट ईमेल सर्वर से ये ईमेल को रिट्रीव करता है। इसका सिंपल एग्जांपल है माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक। तो पोस्ट ऑफिस कंट्रोल क्या है? एक ईमेल एप्लीकेशन प्रोटोकॉल है। In PowerPoint, the header and footer button can be found on the insert tab in what group? तो हेडर फुटर जो पावर पॉइंट में रहता है, इंसर्ट टैब के किस ग्रुप में इसे पाया जाता है? इंसर्ट टैब के टेक्स्ट ग्रुप में। तो आप देखेंगे पीपीटी ओपन करके तो इंसर्ट टैब के जो टेक्स्ट ग्रुप में है वहाँ पर हेडर और फुटर बटन रहता है एमएस पावर पॉइंट में। The letter and numbers of the intersecting column and row in Excel. तो कॉलम और रो जहाँ पे इंटरसेक्ट करते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम ऑप्शन डी, सेल एड्रेस, ठीक है। तो सेल एड्रेस जहाँ पर रो और कॉलम इंटरसेक्ट करता है, मान लीजिए रो थ्री है, ठीक है, रो थ्री है और कॉलम एफ है, रो थ्री है और कॉलम एफ है, ये दोनों अगर जहाँ पर इंटरसेक्ट करेगा तो सेल फॉर्मेशन का एड्रेस, तो सेल एड्रेस क्या कहलाएगा? एफ थ्री कहलाएगा। तो सेल एड्रेस क्या कहलाएगा? एफ थ्री कहलाएगा। तो intersection of row and column, तो सेल फॉर्मेशन जो है वो क्या कहलाएगा? एफ थ्री कहलाएगा, according to these row and column. तो इसको कहते हैं सेल एड्रेस।
To select unselect on Word to the left you will press, किसी वर्ड को लेफ्ट या लेफ्ट के डायरेक्शन में सेलेक्ट या अनसेलेक्ट करने के लिए आप क्या प्रेस करेंगे कीबोर्ड बटन्स को? तो सही जवाब होगा option B, control plus shift plus left arrow. तो कंट्रोल के साथ शिफ्ट और लेफ्ट एरो को जब प्रेस करेंगे तो किसी वर्ड को हम लेफ्ट साइड में सेलेक्ट या फिर अनसेलेक्ट करेंगे, कर सकते हैं, करेंगे नहीं। तो control plus left shift plus left arrow. Dash features in Word automatically correct certain spellings, typing, capitalization और ग्रामर एरर्स। किस चीज़ के हेल्प से ये करेक्शन होता है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, ऑटो करेक्ट। तो वर्ड के, तो वर्ड में एम एस ये फीचर्स है ऑटो करेक्ट, जिसको कैसे, जैसे हम आप वर्ड को ओपन करेंगे तो उसमें जो रहता है फाइल ऑप्शन, तो फाइल से ऑप्शंस में गए, ऑप्शन से प्रूफिंग में गए, प्रूफिंग और प्रूफिंग से ऑटो करेक्टिंग में। तो कस्टमाइज जो रिबन कस्टमाइज हम करते हैं एम एस वर्ड में, तो जो भी टैब के लिए अलग अलग फंक्शंस के लिए कस्टमाइजेशन करते हैं, तो फाइल से ऑप्शंस में जाएंगे, उसके बाद प्रूफिंग और फिर ऑटो करेक्ट फीचर्स रहता है वर्ड में, जिसकी वजह से जो भी स्पेलिंग्स है, कैपिटल या फिर ग्रामर या फिर टाइपिंग एरर है, वो ऑटो करेक्ट हो जाता है। Date and time are available on the desktop at, date और टाइम कहाँ पर अवेलेबल रहता है डेस्कटॉप में? सही जवाब होगा ऑप्शन डी, टास्क बार। सबसे नीचे में देखेंगे आप पट्टी रहती है वो राइट हैंड कॉर्नर सबसे नीचे में टास्क बार में वो रहता है डेट और time. World's fastest super computer till date, अभी तक टिल डेट अगस्त 2020 तक, तो अभी वर्ल्ड का फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर कौन सा है? फुगाकू, समिट, सनवे टाइलाइट या फिर सीरा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, फुगाकू। तो रिसेंट, तो ये जापान का, जापान इसे बनाया, जापान की कंपनी है फुजित्सु, उसने बनाया है Fugaku world fastest super computer. इसका ये रहेगा स्पीड 415 पेटाफ्लॉप्स। फुगाकू अभी तक है, ये एक तरह से करंट अफेयर्स का भी क्वेश्चन है और कंप्यूटर से रिलेटेड है तो इंपॉर्टेंट है। तो Fugaku is the world fastest super computer till date, made by Japan. This system a small wireless handled with this system a small wireless handled computer that scans an item tag pulls up the current price. तो इस सिस्टम से किसी ऑब्जेक्ट, जो भी ऑब्जेक्ट रहता है, आइटम्स रहता है, उसके, उसको स्कैन किया जा सकता है, उसका करंट प्राइस भी देखा जाता है। ये कौन सा सिस्टम है? इसका सही जवाब होगा option C, P S S system. ठीक है, पी एस एस सिस्टम इसको कहा जाता है। पी ओ एस दूसरा हो गया, इसी से रिलेटेड है, पी ओ एस जैसे पॉइंट ऑफ सेल रहता है। तो पी एस एस सिस्टम से क्या होता है, सेल्फ स्कैनिंग ऑफ गुड्स, ठीक है, इसका ज़रूरत जैसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है रिटेल सेक्टर में, मार्ट्स में, मॉल में और लॉजिस्टिक्स सर्विसेज में। तो वहाँ पर क्या करता है, स्कैनिंग डिवाइस का काम करता है ये पी एस एस सिस्टम। जो भी गुड्स है, आइटम्स है, ऑब्जेक्ट्स है, उसका काम करता है स्कैनिंग डिवाइस, ठीक है। तो एक स्पेशल पोर्टेबल टर्मिनल से काम करता है पी एस एस सिस्टम। ये रहता है आइटम टैक्स पे जो भी करंट प्राइसेस को स्कैन करता है और रीड करता है। तो पी एस एस सिस्टम ये जैसा देख सकते हैं आप, इसी को कहते हैं पी एस एस सिस्टम। और पी ओ एस से तो आप लोग वाकिफ़ हैं। पी ओ एस क्या होता है, पॉइंट ऑफ सेल, ठीक है। Customer execute the payment for goods at, जो भी जो इंटरनेट नेट पर अगर हम किसी चीज़ के लिए पे कर रहे हैं, पॉइंट ऑफ सेल, या फिर कहीं फिजिकली जाकर पे कर रहे हैं कार्ड से पी ओ एस टर्मिनल पे, तो वो कहलाता है पॉइंट ऑफ सेल। और इस सर्विस को with scans and items tags pull the current prices in wireless handheld computer है, तो पी एस एस सिस्टम इसको कहते हैं। Traffic in a V P N is not, क्या कह रहा है, जो वी पी एन में जो ट्रैफिक है वो क्या नहीं है, नॉट है। इसका सही जवाब क्या होगा, option C, is not accessible from unauthorised public network, ठीक है। तो वी पी एन क्या है, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, ठीक है। So it extends private network over public network, so for surfing privately and securely. तो वी पी एन से उससे जाता है। तो वी पी एन से ये तो कैरेक्टरिस्टिक्स है, it restricted to a single protocol in an I P, invisible from public network and logically separated from other traffic, but not, so it is not accessible from unauthorized public network. Hard disk and diskettes are, hard disk और diskettes क्या है, इसका सही जवाब होगा option A. So these are direct access storage device, direct access storage device. M I M E, MIME, M I M M का फुल फॉर्म क्या है, रिलेटेड टू कंप्यूटिंग, कंप्यूटर का सही जवाब होगा option B. M I am हो गया हमारा मल्टीपर्पज़ इंटरनेट मेल एक्सटेंशन, ठीक है। तो ये क्या है, so it is an internet standard, ठीक है, इंटरनेट स्टैंडर्ड या फिर कह सकते, कह सकते हैं एक प्रोटोकॉल, ठीक है, that extend the format of email messages. तो ईमेल मैसेजेस के जो फॉर्मेट को एक्सटेंड करता है, जैसे कि which allow a non ASCII को एस्की डेटा। एस्की क्या हो गया, American standard code for information interchange. So this M I am जो है मल्टीपर्पज़ इंटरनेट मेल एक्सटेंशन, ये एक तरह का प्रोटोकॉल है या फिर इंटरनेट स्टैंडर्ड है ईमेल के लिए, ठीक है, सप्लीमेंट्री प्रोटोकॉल का काम करता है, which allow non ASCII data to be sent through S M T P, simple mail transfer protocol.
और जो नॉन एस्की हो गया, जैसे ऑडियो हो गया, वीडियो हो गया, इमेजेस हो गया, इन सबको तो नॉन टेक्स्ट ईमेल या फिर अटैचमेंट को ये सेंड करने में हेल्प करता है M I M E, multipurpose internet mail extension. अब नाम ही है मल्टीपर्पज़, तो अदर्स जो मेल अटैचमेंट है नॉन एस्की कोड से जो भी रिलेटेड ऑडियो वीडियो इमेजेस उन्हें ये ट्रांसफ़र करने में हेल्प करता है M I M E. This address changes temporarily as the applications connects to the internet. तो कौन सा एड्रेस चेंज हो जाता है? इसका सही जवाब होगा option D, dynamic IP address. तो जैसे कि नाम से ही पता है डायनामिक, स्टैटिक नहीं होता, डायनामिक चेंज करता है। So it changes from time to time. Most of the home networks are dynamic IP address, internet protocol address. Which of the following is a private IP address? Private internet protocol address का क्या है, कौन सा है? ये बहुत ईजी है, आया भी ये क्वेश्चन। पहला है ऑप्शन है one nine two point one six eight dot two four dot four three. तो ये जो पहला दो डिजिट है one nine two point one six eight private IP address को ये सिम्बलाइज करता है। जो लास्ट के जो दो डिजिट्स है डेसिमल डॉट के बाद टू फोर पॉइंट फोर थ्री, ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो से two five five point two five five तक वेरी करता है। और जो स्टार्टिंग का डिजिट्स है one nine two point one six eight ये सेम रहता है। तो प्राइवेट आईपी एड्रेस का ये सिग्निफाई करता है one nine two point one six eight point. आप अपने फ़ोन में भी चेक कर सकते हैं, ये होगा one nine two point one six eight और जो लास्ट के दो डिजिट्स हैं वो कुछ और होंगे। तो प्राइवेट आईपी एड्रेस को ये दर्शाता है। Dash processing is used in mainframe computer. कौन सा प्रोसेसिंग मेन फ्रेम कंप्यूटर में इस्तेमाल होता है? Option B, batch. Batch processing. Batch processing those processing in which operating system collects the programs and data together in a batch. Processing करने से पहले बैच में उसको कलेक्ट करता है। तो मेन फ्रेम कंप्यूटर में इस्तेमाल होता है batch processing. What type of control pins are needed in a microprocessor to regulate traffic on the bus in order to prevent two device from the trying to use it at same time? कौन सा बस कंट्रोल पिन यूज होता है? इसका सही जवाब होगा option C, bus arbitration. It prevents two device for trying being using at the same time. If you want to connect a TV to a computer, you need to DVI port, sound port, video port या फिर S video port. TV को कंप्यूटर में कनेक्ट करने के लिए कौन सा पोर्ट का ज़रूरत होता है? ये हो गया option D, S video port. ठीक है, एस वीडियो क्या है? Separate video port, only use to transmit video signals but not audio. तो इसे कनेक्ट करने से वीडियो सिग्नल्स ट्रांसमिट होता है, S video port.
How many pins are there on a VGA? तो वीजीए में कितने पिन्स होता है? वीजीए क्या है? ये वीजीए क्या है हमारा? वीडियो ग्राफिक्स एरे, ठीक है। तो connector used for computer video output और दूसरी चीज़ें जो लैपटॉप्स, डेस्कटॉप मॉनिटर्स, प्रोजेक्टर्स, इन सबको कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल होता है VGA port, video graphics array. तो इसमें कितने पिन्स होते हैं? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, 15 पिन होते हैं वीजीए में। The best way to protect your hard drive data, hard drive को बेस्ट प्रोटेक्ट करने का सबसे बेस्ट ऑप्शन क्या है? इसका सही जवाब होगा option B, regular backups. So regular backups is the best way to protect your hard drive data. What device prevents power interruption resulting in corrupted data? तो what device prevents power interruptions corrupted data? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन है battery backup unit. Most of the time often तो UPS are also called battery backup unit, but a little difference. Battery backup unit ये क्या करता है? पावर इंटरप्शंस में prevent, uh, prevent the loss of storage and memory whatever performing your on computer और पीसी, उसको प्रिवेंट करता है बैटरी बैकअप यूनिट। तो ये था computer awareness का वीडियो नंबर 8। पीडीएफ आपको टेलीग्राम में दे दिया जाएगा। So thank you very much for watching. Thank you.